नमस्कार दोस्तों, Gillwan Eyecare YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए नया टॉपिक लेकर आया हूं, जिसमें हम आपको retinoscopy से चश्मे का नंबर निकालना बताएंगे। दोस्तों इससे पहले ये वीडियो में मैंने हाइपरमेट्रोपिक आई का नंबर का एग्जांपल से समझाया था। आज मैं आपको मायोपिक पेशेंट्स का retinoscopy से चश्मे का नंबर कैसे निकालते हैं बताएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये retinoscopy रीडिंग है आपकी। ये जो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट है ये पेशेंट का न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट है minus two point five spherical, और ये जो वर्टिकल जो है न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट है minus three point five spherical. तो retinoscopy ये दोस्तों एक मीटर डिस्टेंस से की गई है विदाउट एनी साइक्लोप्लेजिक ड्रॉप। तो ये ड्राई retinoscopy है दोस्तों। तो इसमें हम वन मीटर डिस्टेंस का जो एरर होता है उसमें वो ऐड करेंगे, उसके बाद हमारी फाइनल रीडिंग आ जाएगी। तो दोस्तों ये वर्टिकल जो हमारी रीडिंग है माइनस साढ़े तीन, इसमें हम ऐड माइनस वन करेंगे। ऐसे हम horizontal reading minus two point five इसमें ऐड माइनस वन करेंगे। तो दोस्तों आफ्टर ऐड करने के बाद हमारी जो रीडिंग है, जो ये वर्टिकल है वो माइनस फोर पॉइंट फाइव होगी दोस्तों, और जो हॉरिजॉन्टल है वो माइनस थ्री पॉइंट फाइव। अब दोस्तों सेम फार्मूला जो दोनों में कम है माइनस थ्री पॉइंट फाइव, दोनों में कॉमन है, ये स्फेरिकल लेंगे हम, और जो दोनों में डिफरेंस है साढ़े तीन और साढ़े चार में वन का डिफरेंस है, तो दोस्तों ये माइनस वन सिलेंडर लगाएंगे हम इसको, और ये एक्सिस का हो जाएगा दोस्तों वन एटी, क्योंकि वो नाइन्टी डिग्री पे मूवमेंट ज़्यादा है तो एक्सिस का हमारा हो जाएगा वन एटी। अब इसका ट्रांसपोजिशन कैसे करते हैं दोस्तों, अब ये दोनों को ऐड कर दो, एडिशन ऑफ बोथ, एक स्फेरिकल लिया जाता है इसमें, ट्रांसपोजिशन का ये रूल है कि दोनों को जोड़ दो और जो जोड़ है उसको स्फेरिकल काउंट करो। और दोस्तों जो दोनों में change the axis and sign of cylinder, दोस्तों जो सिलेंड्रिकल है उसकी जो उसका साइन है पहले माइनस है तो उसको प्लस कर दो, ये प्लस वन सिलेंडर हो जाएगा, और उसका एक्सिस वन एट्टी को नाइन्टी कर दो, तो ये इसका दोस्तों ट्रांसपोजिशन है। तो ये आपकी फाइनल रीडिंग है retinoscopy के बाद। दोस्तों आज के टॉपिक में इतना ही, उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।